नमस्कार, मैं हूं नमन शर्मा और आज हम आपको जानकारी देंगे 2024 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव परिणामों के बारे में। इस बार के चुनाव में पूरे विश्व की निगाहें अमेरिका पर टिकी थी और चुनावी नतीजों ने हर किसी को चौंका दिया। शुरुआत करते हैं सबसे बड़ी खबर से डोनाल्ड ट्रंप, जो डोनाल्ड ट्रंप ने 2024 के राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल की है। उन्होंने दो सौ बानवे इलेक्टोरल वोट्स के साथ बहुमत प्राप्त किया है, जबकि उनकी प्रतिनिधि कमला हैरिस ने 224 इलेक्टोरल वोट्स पर ही रुक गई। ट्रंप ने कई महत्वपूर्ण स्विंग स्टेट्स में विजय प्राप्त की है। इनमें फ्लोरिडा, जॉर्जिया, पेंसिल्वेनिया, मिशिगन और विस्कॉन्सिन शामिल हैं। इन राज्यों में जीत ने ट्रंप के विजय पथ को सुनिश्चित किया। अब बात करते हैं इन चुनाव परिणामों के पीछे की कहानियों की। फ्लोरिडा जो हमेशा से एक महत्वपूर्ण राज्य रहा, उसमें ट्रंप ने इक्यावन दशमलव नौ प्रतिशत वोट के साथ जीत हासिल की। जॉर्जिया में भी उन्होंने पचास दशमलव आठ वोट्स मिले, जबकि कमला हैरिस ने अड़तालीस दशमलव पाँच वोट्स हासिल किए। इस बार के चुनाव में जनता की भागीदारी भी अभूतपूर्व रही। शुरुआती मतदान से लेकर चुनावी दिन तक लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। चुनाव आयोग ने बताया कि लगभग 160 मिलियन लोगों ने इस बार मतदान किया, जो कि अमेरिका चुनाव के इतिहास में एक नया रिकॉर्ड है। अब बात करते हैं सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के चुनाव परिणामों की। सीनेट में रिपब्लिकन पार्टी ने बहुमत हासिल किया है, उन्होंने बावन सीटें जीती, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी ने 43 सीटें जीती हैं। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में भी रिपब्लिकन पार्टी ने बहुमत हासिल की। इस जीत के साथ डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर राष्ट्रपति पद संभालेंगे और ये देखना दिलचस्प होगा कि उनकी नीतियां और कार्यकाल इस बार कैसे रहते हैं। क्या वे अपने पिछले कार्यकाल से कुछ अलग करेंगे या वही नीतियां जारी रखेंगे, ये भविष्य ही बताएगा। आखिर में हम आपको सवालों के जवाब देने के लिए तत्पर हैं। यदि आपके पास कोई भी चुनाव से संबंधित कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी तमाम जानकारी के लिए देखते रहिए we yuva news. आज के कार्यक्रम में बस इतना ही।